वाड़ी पुलिस स्टेशन के दत्तवाड़ी के शिव शक्ति नगर में एक महिला पार्षद ने एक युवक की साउंड सिस्टम बचाकर जमकर पिटाई करने का मामला सामने आया।
प्राप्त जानकारी के अनुसार सुरक्षा नगर निवासी नाबालिग युवक करण जितेंद्र डोरले उम्र 17 वर्ष शुक्रवार को गणेश चतुर्थी के दिन सुबह करीब साढ़े सात से आठ बजे के दौरान दुकान में ब्रेड लाने जा रहा था। उस दौरान आरोपी पार्षद सरिता यादव की बड़ी लड़की ने करण को घर बुलाया। करण घर जाते ही उसे घर में बंद कर दिया। व यादव परिवार ने करण की डीजे बजाकर जमकर पिटाई की। सरिता यादव, उनके पति व बड़ी बेटी के साथ अन्य तीन युवकों ने पिटाई करने की जानकारी करण ने दी। तीन युवक मुंह पर दुपट्टा बांधे होने की जानकारी खुद करण ने दी। इतनी पिटाई की गई कि करण के शरीर पर भारी निशान है। गर्दन, पीठ, पैर पर लोहे तथा लकड़ी के रॉड से जख्म हुए हैं। उसे जान से मारने के इरादे से ही घर में बुलाया गया था, लेकिन करण अपनी जान बचाकर भाग गया। साउंड सिस्टम का भारी आवाज होने से घर में हुई मारपीट की पड़ोसियों को आवाज नहीं आई। अपनी जान बचाकर जब करण घर पर आया तो घटना की सारी हकीकत अपनी मां को बताई। करण के पिता सीआरपीएफ में कार्यरत है। उन्हें घटना की जानकारी दी गई। पूर्व पार्षद सरिता यादव ने करण की मां को जान से मारने की धमकी दी तथा टैंकर में घुसा के मार काट के फेंक दूंगी, ऐसा पार्षद सरिता ने धमकी दी। डर के मारे करण ने शुक्रवार को शिकायत नहीं की। रविवार को पीड़ित परिवार वाड़ी थाने शिकायत करने गए, लेकिन ड्यूटी ऑफिसर पीएसआई कल्पना काले ने उनकी शिकायत दर्ज नहीं की। सरिता यादव राजनीतिक पार्टी से होने से पीएसआई कल्पना काले ने मामले को दबाने की कोशिश की। जब मामला पीआई प्रदीप सूर्यवंशी तक पहुंचा, तब सोमवार को तुरंत मामला दर्ज हुआ। घर पर बुलाकर पिटाई करने की घटना यूपी बिहार में होती है, लेकिन वाड़ी में युवक की पिटाई होने से वाड़ी के शिवशक्ति नगर में दहशत का वातावरण निर्माण हो रहा है। यादव परिवार पर भी उत्तर प्रदेश से आने की जानकारी है।
मैं दुकान गया था, मम्मी को बता कि मेरे को बिस्किट लेने जाना है। मैं बिस्किट लेने दुकान गया, दुकान से घर आ रहा था तो सरिता यादव की बड़ी लड़की ने मुझे आवाज़ दी, बोली कुछ काम है इधर आ। तो मैं अच्छे मन से उसके पास गया तो उसने मेरा हाथ पकड़ के घर के अंदर खींची, सोफे पे दो मिनट बैठ बोली, अपने मम्मी और पापा को आवाज़ दी और वो तीनों ने मुझे मारना स्टार्ट किया। उन लोगों ने मुझे मारा तो मैंने उनको पूछा क्यों मार रहे हो, तो बोले तू हमारी लड़की से बात करता। मैंने बोला मेरे पास प्रूफ है कि मैं आपकी लड़की से बात नहीं करता। तो मैंने उनके फ़ोन दिया प्रूफ के तौर पे, तो उन लोगों ने मेरा फ़ोन भी तोड़ दिए। फ़ोन तोड़ दिए, फिर उसके बाद और मारना स्टार्ट किए। तीनों ने मुझे खूब बहुत मारे। उसकी मम्मी ने बोली तेरे को जान से मार दूंगी। उसकी मम्मी ने अपनी बड़ी लड़की को बोली कि जा चाकू लेके आ, इसको मार देती हूँ।
उतने में उसके पापा ने भी मुझे मारा, लकड़ियों से मारा, बल्लियों से मारा और जब वो चाकू लेने जा रही थी तो उसकी मम्मी ने मुझे नीचे भी झुकाया, बोले पैर चाट बोले। तो मैंने उनको कैसे भी तोपे संभाल के वहाँ से निकल गया। फिर वहाँ से निकल के मैं घर पे आया, मेरी मम्मी को बताया, मेरी मम्मी उसके घर पे गई तो मेरी मम्मी को भी उसने धमकी दी। मुझे बहुत पेन हो रहा, हाथ पे चोट लगी पड़ी है।
मी शिवशक्तीनगरमध्ये राहणारी एक महिला आहे. माझा मुलगा सकाळी बिस्किटचा पॅकेट आणायला गेला होता. मी घरकामात व्यस्त होती. तो मला सांगून गेला का मी बिस्किट पॅकेट घेऊन येतो. तर मी म्हटलं ठीक आहे घेऊन ये. तो गेला. सरिता यादवची मुलगी मोठीवाली मीनल तिने करणला माझ्या मुलाला बोलवलं. तो वर गेला. कारण की ती म्हणाली का मला काही काम आहे वर ये आणि सोफ्यावर बस. तो सोफ्यावर बसला आणि तिने आपल्या आईवडिलाला आवाज दिला का करण आलेला आहे. असं म्हणतात त्यांनी दरवाजा लावला आणि डी जे लावला आणि मुलाला मारणं सुरू केलं. तर यांनी म्हटलं की माझी गलती काय आहे? ते ते म्हणाले का तू माझ्या मुलीसोबत का बोलतो? म्हणून याच कारणास्तव त्याला यो पुष्कळ मारलं. मग तो कसाही आपला जीव वाचवून आला. पर तो काय का बोलला त्याचे घरचे लोक तुम्हाला घरी येऊन सांगितलं. का ते असे असे अप म्हणजे त्यांच्या मुलीसोबत बोलतो म्हणून मला मारलं. मग मी मुलाला असं बघून एकदम घाबरून गेली. का एवढं मारल्यावर हे मुलाला का बरं मारलं म्हणून मी सरिता यादवच्या घरी गेली की मुलाला का मारलं? तर ती म्हणाली तुझा मुलगा हा वस्तीत दिसला तर मी त्याचे तुकडे तुकडे करीन. तू माझ्या नावाची आताच रिपोर्ट देऊन दे. मी पूर्ण पोलीस स्टेशन खरेदी करतो. माझं कोणीही काही करू शकत नाही. आणि ती.
BCN news के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।